नमस्कार। इस चुनावी महासमर की बयार कुछ बदली बदली सी नजर आ रही है इस बार। जो बुलंद थे, बेबाक थे, दमदार थे, वे इस बार बेदम और तेवर नरम नजर आ रहे हैं। हम बात राजस्थान में कांग्रेस के सबसे मुखर नेता pratapsinghkhachariyawas की करने जा रहे हैं। अपने तीखे बयानों और तंज भरे अंदाज के लिए विशेष रूप से खाचरियावास जाने जाते हैं। इस बार वे लोकसभा सीट जयपुर से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव मैदान में हैं, राजपूत समाज से आते हैं और उनके सामने बीजेपी ने ब्राह्मण और ऊपर से महिला कैंडिडेट को चुनाव मैदान में उतारा है। कैंडिडेट का नाम आप सब जानते हैं, मंजू शर्मा। मंजू शर्मा को अगर व्यक्तिगत तौर पर देखें तो उनका राजनीतिक करियर इतना लंबा नहीं रहा है, इतना बड़े चुनाव नहीं लड़ी हैं वो, इतना बड़ा चेहरा नहीं कही जा सकती। फिर भी पता नहीं खाचरियावास को हार का डर क्यों सता रहा है। कुछ ऐसी ही बातों पर आज चर्चा करेंगे और जयपुर लोकसभा सीट के पुराने सत्रह साल पुराने ट्रेंड को भी देखेंगे। आज सबसे पहले आपको राजस्थान की उन लोकसभा सीटों के बारे में बात बताते हैं जहां बीजेपी का जीतना लगभग तय माना जा रहा है। दरअसल ये सीटें बीजेपी का पारंपरिक गढ़ रही हैं। बारह झालावाड़ की बात कर लें, कोटा की बात कर लें और तीसरी जयपुर लोकसभा सीट की। ये ऐसी सीटें हैं तीनों जहां का ट्रेंड बताता है कि यह कांग्रेस के लिए मुश्किल से भी मुश्किल फाइट है। बारह झालावाड़ झालावाड़ को लीजिए, पूर्व सीएम वसुंधरा राजे के बेटे दुष्यंत सिंह चार बार के सांसद हैं यहाँ से और इस बार पांचवी बार टिकट मिल गया, पांचवी बार चुनाव मैदान में है, संभवतः जीतेंगे। कोटा से भी लगातार बीजेपी प्रत्याशी जीत रहे हैं। हालांकि इस बार बीजेपी के प्रहलाद गुंजल जो कि कांग्रेस के टिकट पर लड़ रहे हैं वो खेल बिगाड़ने की फिराक में है, लेकिन यह सीट बहुत प्रीसियस सीट मानी जाती है बीजेपी के लिए, इसे इतनी आसानी से खोएगी नहीं बीजेपी। खुद पीएम का भी इस सीट पर फोकस है क्योंकि लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला इसी सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। इसके अलावा जयपुर लोकसभा सीट की बात करें तो ये तीनों ही सीट जहां बिना मेहनत किए बीजेपी जीतती आई है। वैसे आज हमारा फोकस जयपुर लोकसभा सीट पर रहेगा। तो जयपुर लोकसभा सीट से ज़्यादातर बीजेपी के उम्मीदवार ही जीतते आए हैं। हालांकि कांग्रेस ने यह ट्रेंड तोड़ा भी है, लेकिन फिर भी सत्रह बार में से महज तीन बार ही यह सीट कांग्रेस के खाते में आई है। इस बार बीजेपी का आक्रामक प्रचार प्रसार और बढ़ते कुनबे को देखकर कई जगह तो कांग्रेसी जो नेता हैं या संभावित प्रत्याशी थे वो पहले ही लड़ने चुनाव लड़ने से मना कर चुके थे। कईयों ने टिकट मिलने के बाद पैर पीछे कर लिए। राजसमंद से सुदर्शन रावत ने टिकट लौटा दिया। दौसा में मुरारी लाल मीणा भी लड़ना नहीं चाहते थे और जयपुर से पार्टी ने pratapsinghkhachariyawas पर भरोसा जताया है। हालांकि उन्होंने सुनील शर्मा को तैयार कर लिया था, जो कि सीट के ट्रेंड के मुताबिक ब्राह्मण कैंडिडेट भी हैं। काफ़ी लंबे अरसे से चुनाव लड़ने के इच्छुक थे, लेकिन जयपुर डायलॉग्स विवाद के चलते सुनील शर्मा को टिकट लौटाना पड़ गया और वापस फाइनली टिकट प्रताप सिंह खाचरियावास को दे दिया गया। उस प्रताप सिंह खाचरियावास को जिसको पहली बार विधानसभा चुनाव लड़े गोपाल शर्मा ने 2023 के विधानसभा चुनाव में जोरदार शिकस्त दी और तमाम मीडिया रिपोर्ट्स को गलत साबित कर दिया। बीजेपी ने भी अपने दो बार के सिटिंग सांसद रामचरण बोहरा का टिकट काटकर इस बार मंजू शर्मा को दिया है और कहीं ना कहीं बीजेपी को लगता होगा कि मंजू शर्मा का महिलाओं में काफ़ी अच्छा पकड़ है, ऊपर से ब्राह्मण भी है। जयपुर को बीजेपी के साथ ही आरएसएस का गढ़ भी माना जाता रहा है और पुराने आंकड़े भी कुछ ऐसे ही बयां करते रहे हैं। यह सीट जीत पाना कांग्रेस के लिए बहुत ही मुश्किल है और जैसा कि लगातार पंद्रह साल से कांग्रेस यह सीट हारती भी आ रही है, तो क्या इस बार प्रताप सिंह खाचरियावास यह सीट कांग्रेस को दिला पाने में कामयाब हो पाएंगे? ये बड़ा सवाल है, और वो भी अपने नरम तेवरों के साथ, ये सोचने वाली बात है। अक्सर तमाम मंचों के साथ ही क्षेत्रीय और राष्ट्रीय न्यूज़ चैनल्स पर बेबाकी से अपने प्रतिद्वंदी दल या नेताओं की कलई खोलते नजर आते थे और थकते नहीं थे खाचरियावास। कांग्रेस का वह हताश, निराश और निढाल प्रताप कैसे अब जिता पाएगा, जो आज कैमरे में कह रहा है कि उसकी जीत मुश्किल है लेकिन दमदार चुनाव लड़ेंगे। अगर जयपुर सीट पर लोकसभा चुनाव के पुराने ट्रेंड को देखें तो प्रताप सिंह खाचरियावास के डर की वजह सामने आ जाएगी। दरअसल प्रताप सिंह खाचरियावास 2004 का भी लोकसभा चुनाव लड़े थे, जयपुर लोकसभा सीट से ही हार गए थे। बीजेपी के गिरधारी लाल भार्गव के सामने वो चुनाव लड़े थे। अब बात करते हैं सीट के चुनावी ट्रेंड की, तो जयपुर लोकसभा सीट पर सत्रह बार लोकसभा चुनाव हुआ है। इस सीट पर तीन बार ही कांग्रेस को जीत मिली है। उन्नीस सौ बावन में पहली बार कांग्रेस के दौलतमल भंडारी इस सीट पर जीते थे और फिर दोबारा इस सीट पर जीत पाने के लिए कांग्रेस को बत्तीस साल लग गए। इस लंबे गैप के बाद उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस के नवल किशोर शर्मा जयपुर से सांसद चुने गए। एक बार फिर से इस सीट को पाने में कांग्रेस को 25 साल लग गए। 2009 में एक तरह से कांग्रेस की लहर मानी जा सकती है, उस दौरान महेश जोशी सांसद बने। सत्रह में से आठ बार भाजपा इस सीट पर जीती, दो बार जनता पार्टी और तीन बार निर्दलीय प्रत्याशी की भी जीत हुई है। भाजपा की आठ बार की जीत में छह बार गिरधारी लाल भार्गव और दो बार रामचरण बोहरा सांसद रहे।
उन्नीस सौ बासठ से इकहत्तर तक तीन बार पूर्व राजमाता गायत्री देवी यहां से निर्दलीय सांसद भी चुनी जा चुकी हैं। अब एक और मुश्किल जो कांग्रेस के लिए इस बार इस सीट पर नज़र आ रही है वो यह है कि जयपुर लोकसभा सीट के अंतर्गत आठ विधानसभाएं आती हैं और पिछले जो विधानसभा चुनाव के आंकड़े देखे तो उनमें से खुद की सिविल लाइन सीट को गंवा चुके खाचरियावास खुद कह रहे हैं कि आठ सीटों में से छः भाजपा के पास हैं और दो कांग्रेस के पास, तो फिर जीत कैसे होगी। वैसे जयपुर लोकसभा सीट पर शुरू से ही ब्राह्मण और वैश्य चेहरे पर दोनों पार्टियां दाव खेलती आ रही है। बीजेपी ने मंजू शर्मा को यहां से टिकट दिया है, तो कांग्रेस ने पहले तो ब्राह्मण कैंडिडेट सुनील शर्मा को ही उतारा था, बाद में विवाद के चलते राजपूत कैंडिडेट खाचरियावास को चुनाव मैदान में उतार दिया कांग्रेस ने। इस सीट पर सत्रह में से दस बार ब्राह्मण और तीन बार वैश्य जीते हैं और तीन बार राजपूत प्रत्याशी जो निर्दलीय चुनाव मैदान में थी गायत्री देवी, वो जीती हैं। इन तीनों ही जातियों की संख्या भी इस सीट पर करीब करीब बराबर है। इसके अलावा करीब चौदह फीसदी मुस्लिम वोटर्स भी हैं। खैर देखते हैं कांग्रेस और कांग्रेस के प्रताप इस बार इस सीट पर कुछ अप्रत्याशित कर पाते हैं या बीजेपी की मंजू शर्मा अपने गढ़ को सुरक्षित रख पाती है। फिलहाल दीजिए इजाज़त, जनता दरबार से विजय वर्मा।